आप लोग उम्रा को प्लान कर रहे हैं स्पेशली विद किड्स, वो लोग जो 5 इयर्स से बिलो है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी, क्योंकि मैं इसमें ऐसे टिप्स और ऐसे चीज़ बताने वाली हूँ कि आपको वहाँ जाने के बाद ये सब चीज़ बहुत हेल्प होंगे और आप वहाँ जाने के बाद ऐसा नहीं सोचेंगे कि अरे ये पहले पता होता तो अच्छा रहेगा। तो प्लीज़ बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखिएगा। इंशाल्लाह मैं हर एक छोटी चीज़ आपको बताऊंगी जो ज़रूरी है आप बच्चों से ट्रैवल किए तो। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी ठीक है और बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का जो मुझे और मेरे चैनल को कंटिन्यूसली सपोर्ट करते रहने के लिए। और बहुत खुशी महसूस होती है जब आप लोग कमेंट करके पूछते हैं आपके क्वेरीज, तो बहुत अच्छा लगता है हमें। प्लीज़ ऐसे ही सपोर्ट करते रहेगा हमें। तो अब बढ़ते हैं इस ब्लॉग की तरफ। तो अगर आप लोग प्लान किए हो उम्रा के लिए विद 5 इयर्स बिलो किड्स के साथ, तो आपको एक चीज़ ज़रूर ध्यान में रखना है कि आपको ना एक स्ट्रॉलर ज़रूर लेके जाइएगा, क्योंकि वो बहुत बोले तो बहुत हेल्पफुल होगा आपको। एक और चीज़ जो है, आप वहाँ स्ट्रॉलर लेके जाने के बाद जो ग्राउंड फ्लोर मताफ़ का एरिया है वहाँ अलाउ नहीं करते एक्चुअली। तो आप एक काम करें कि फर्स्ट फ्लोर में चले जाए। तो फर्स्ट फ्लोर में है एक प्लेस रहता है, वहाँ आपका सामान जो स्ट्रॉलर है उस तरह के चीज़ पूरे आप वहाँ दे दे सकते हैं। वहाँ सिक्योरिटी रहता है पुलिस का, तो वहाँ दे के आप नीचे आकर तवाफ़ फिनिश करके आप उसके बाद आके आपका स्ट्रॉलर ले लें और स्ट्रॉलर लेकर उसके बाद सफ़ा मरवा को जाए और सफ़ा मरवा में आप अपना खुद का स्ट्रॉलर लेके जाके भी आप कर सकते हैं व्हील चेयर को। जैसे जो बीच का एरिया है वहाँ व्हील चेयर के लिए स्पेशली, तो वहाँ भी आपको लेके जाके स्ट्रॉलर बच्चे के साथ कर सकते हैं आप सही। और उस स्ट्रॉलर में भी आप ध्यान रखें कि वेट वाला जो स्ट्रॉलर रहता है बड़ा वाला वो मत लेके जाना, बस जो वेटलेस वाला आसान से आप कैरी करने के लिए आपको आसान रहता है इस तरह का स्ट्रॉलर लेके जाना, क्योंकि इसमें एक बच्चे को आप बिठा सकते हैं, उसके साथ ही आपका जो लगेज है, जो बच्चे का सामान रहता है वो सब आप एक बैकपैक में डाल के उसे हैंग कर दे सकते हैं आराम से। तो सेकंड Umbrella एक कैरी करें, उसके साथ सन ग्लासेस बेबी को भी, जैसे छोटे बच्चे के सन ग्लासेस रहते हैं तो वो एक सन ग्लासेस बेबी को भी लगा दिए। और आप भी ज़रूर सन ग्लासेस कैरी करें और सनस्क्रीन लोशन भी आप ज़रूर कैरी करें, क्योंकि वहाँ आप रूम से हरम को जाने के लिए आप जब निकलते हैं तो इतना सारा धूप रहता है। और उसके बाद वहाँ जाने के बाद आप क्या करें, जैसे अब हम हरम में जाते हैं तो ज़मज़म पी लेते हैं वहाँ जाने के बाद, और उसके साथ ही आप एक ऐसा छोटा बॉटल कैरी करें कि उसमें हाफ तो वाटर रहे, क्योंकि अगर आपके साथ बच्चा है, आपके पास आसपास ज़मज़म और पानी का कुछ इंतज़ाम नहीं है, तो आपको बॉटल से आप बच्चे का तौंस ये कर सकते हैं। और उसके साथ ही आप बेबी के लिए एक एक्स्ट्रा पेड़ ज़रूर रखें, क्योंकि जब बच्चे पानी पीते हैं और कुछ खाते हैं तो गिरा देते हैं, आपको चेंज करना पड़ा तो आप रूम को जाना मुश्किल हो जाता है एक बार हरम के आने के बाद। अगर पास में है तो ओके, दूर है तो थोड़ा मुश्किल है, इसीलिए आप एक्स्ट्रा पेड़ ड्रेस और एक जो क्या है pamper वो ज़रूर आपके साथ कैरी करें बच्चे के वो बैक पैक में। और उसके साथ बच्चे के लिए एक छोटे टॉयज़ रहते हैं, जैसे ज़्यादा साउंड नहीं, लाइट से साउंड आने वाले और बच्चे उसमें एंगेज होकर रहते हैं इस तरह की चीज़, तो ज़रूर इस तरह के टॉयज़ एक दो कैरी करें, क्योंकि जब आप नमाज़ पढ़ते हैं तो बच्चे रोने लगते हैं, उसके दरमियान ये टॉयज़ रहेंगे तो उनको थोड़ा टाइम पास होगा। और उसके साथ ही आप स्नैक ज़रूर कैरी करें, क्योंकि जब हम लोग ज़िक्र करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं और तवाफ़ करते हैं तो हमें टाइम नहीं मालूम होता। बट बच्चे बहुत भूख की वजह से रोने लगते हैं, चिल्लाने लगते हैं। जब उन लोगों को थोड़े ऐसे छोटे छोटे स्नैक्स रहेंगे तो वो दे देंगे, वो लोग खुशी से खा कर खेलते रहेंगे अपने इसमें। तो ये चीज़ ज़रूर आप कैरी करें। और ये जो बैक पैक है उसी के अंदर फोल्डेबल जैसे वेटलेस का एक prayer mate भी आता है प्लास्टिक के उस तरह के, तो वो एक prayer mate ज़रूर कैरी करें। और उसके साथ जो आपको तस्बीह ज़िक्र करना है तो तस्बीह भी एक छोटा counter आता है, उस तरह का counter एक ये ऐसी चीज़ आप कैरी करें कि आपको प्लेस बहुत कम ऑक्यूपाई करे और आपको चीज़ ज़रूरत होगा तो वो आपको आसान से मिल जाए। तो इस तरह के चीज़ आप ज़रूर कैरी करें, क्योंकि जब आप एक एक बार हमारे साथ भी ऐसा हुआ था कि हम होटल से हरम को आ रहे थे अज़ा होने के बाद, और ये गैप में ही नमाज़ शुरू हो गया। तो हम जब हमारे पास ऐसे prayer mate थे तो हम ऐसे रोड पे, वहाँ आप देखेंगे तो बाहर रोड पर इतने सारे लोग नमाज़ पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं इमाम के पीछे नियत करके। तो हम भी वैसे एक दो बार हमारे साथ हुआ था, तो इसलिए आप ज़रूर एक prayer mate carry करें। तो ये सब हो गए बैक पैक में। और आपको एक छोटा सा एक हैंड बैग भी कैरी करना पड़ेगा ज़रूर। उसके अंदर जैसे आप एक छोटा वाटर बॉटल, पहले ही बोल चुकी हूँ, अगर बच्चे के चाहिए तो इंस्टेंट में निकाल कर देने के लिए आसान से एक छोटा वाटर बॉटल और आपके पासपोर्ट, वीज़ा और थोड़ा मनी भी कैरी करें, ज़रूरत पर आपको हेल्प होगा। और उसके साथ ही जब आप लोग तवाफ़ कर रहे हैं तो बेहतर यही होगा कि आप किड्स को आपके जो रिलेटिव्स है, आपके फैमिली मेम्बर है, एक के पास उन्हें छोड़े और आप तवाफ़ फिनिश करें। उसके बाद आप बच्चों को लेंगे तो वो तवाफ़ करेंगे, तो ये बेहतर सोल्यूशन होगा। क्योंकि जब आप वो भीड़ इतना ज़्यादा रहता है कभी कभी तवाफ़ करते वक्त तो बच्चों बहुत सफोकेशन फील होता है उन लोगों को, हमें ही इतना सफोकेशन होता है जब भीड़ के अंदर जाते हैं तो तवाफ़ करते वक्त। तो ये चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें एक, और ध्यान रखें कि जो आप हैंडबैग कैरी कर रहे हैं तो वो वेटलेस हो और उसमें अननेसेसरी चीज़ आप मत कैरी करें, क्योंकि जब आप तवाफ़ करते हैं तो आपको वज़न और भारी महसूस होता है तो थक जाते हैं इंसान। और उसके बाद जो है सिर पे जो है वो नहीं बनते हैं बहुत सारे लोग हिजाब को, बट आप मखना रहेगा तो बहुत आसान रहता है मखना है तो, क्योंकि वो फिसलता नहीं है। और बच्चे जब खींचते हैं, अब उम्रे के नीयत में है और बच्चे कुछ खींचे तो बाल टूटना इस तरह का कुछ कंडीशन नहीं रहता, आसान रहता है, मखना प्रेफर करें। और उसके बाद जो अभाया रहता है आप उसको डेली वॉश करें, क्यों 2-3 अभाया आप कैरी करें, आपको बहुत अच्छा रहता है अगर 4-5 डेज़ का ट्रिप है तो आपका, क्योंकि डेली आप वही अभाया पहनेंगे तो आप अभाया गलीस नहीं होता। बट जब आप जब तवाफ़ करते हैं तो इतना पसीना और इतना स्मेल आने लगता है उसमें से, हम ऑलरेडी दूसरों के पास महसूस करते हैं उस टाइम वो ये, तो इसलिए बेहतर होगा कि आप डेली वॉश करें अपना अभाया और दूसरा अभाया पहन कर आए। और एक चीज़ है, आप ये ध्यान में रखें कि आपका जो अभाया बुरखा है आपसे भी ज़्यादा लंबा मत रहने देना, क्योंकि जब आप तवाफ़ करते हैं तो आपको कभी कभी भीड़ ज़्यादा में दौड़ना पड़ता है, तो उस टाइम उस पर दूसरों का पैर पड़ जाता है और आपका खुद का पैर पड़ता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। उसके बाद जो है जब आप तवाफ़ करते हैं तो आपको उतना तकलीफ़ नहीं होता, बट जब सफ़ा मरवा पे आप जाते हैं सही करने के लिए आपको ज़रूर चाहिए आपको सॉक्स, क्योंकि जब आप चलते हैं तो आपका पाँव दुखने लगता है नीचे एड़ी, तो बेहतर होगा कि आप थोड़े मोटे वाले सॉक्स है वो पहन कर जाए। अगर वो भी मुश्किल है तो वहाँ जो इब्राहिम खलील रोड है वहाँ चमड़े वाले सॉक्स भी मिल जाते हैं, तो वो बहुत अच्छा रहता है, बहुत आराम मिलता है आपको पैर को। तो ध्यान रखें कि कोई ना कोई तो आप इंतज़ाम करके जाए। आप जैसे बहुत सारे लोग मिट्टी के बैंगल पहन के आते हैं तो उस चीज़ आप मत पहन कर जाना, क्योंकि वो आप कभी कभी फूट जाते हैं तवाफ़ करते वक्त भीड़ में, तो दूसरों को चुप कर तकलीफ़ होने के चांसेस रहते हैं। और उसके साथ ही आप अपना सामान का आप खुद ही ज़िम्मेदार है और बहुत अच्छा ध्यान रखना, क्योंकि वहाँ भी बहुत सारे ऐसे क्रिमिनल्स रहते हैं जो पैसे के लिए ऐसे बैग कट करना ऐसे चीज़ें भी चलते हैं, तो आप ध्यान रखें। तवाफ़ करने का टाइमिंग जो है नाइट जो मिडनाइट है 11 के बाद से बेस्ट टाइम रहता है, उस टाइम थोड़ा क्राउड कम रहता है। उसके बाद से फजर तक, और फजर से जब जैसे इशराक तक थोड़ा भीड़ रहता है। तो सन के टाइम आप जाने का प्लान मत कीजिए, क्योंकि बहुत हालत ख़राब हो जाती है एक एक दफ़ा थोड़े लोगों का। I hope ये वीडियो आपको यूज़फुल होगा। इंशाल्लाह अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर आपके फैमिली फ्रेंड्स हर एक के साथ शेयर करें कि उन लोगों को भी हेल्प होगा जो लोग उम्रा को जा रहे हैं। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट करके पूछ लीजिए आप। और बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का जो मेरे वीडियो एंड तक देखने के लिए। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।